यूपी के रामपुर की सांसद विधायक अदालत ने हेट स्पीच मामले में सपा नेता मोहम्मद आजम खान की सजा पर रोक लगाने की याचिका खारिज कर दी है। बता दें कि आजम खान को भड़काऊ भाषण मामले में मिली सजा पर कोर्ट ने स्टे देने से इनकार कर दिया। इससे रामपुर विधानसभा सीट पर उपचुनाव का रास्ता साफ हो गया है। आज बुधवार दोपहर बाद सुनवाई के बाद अदालत ने फैसला सुरक्षित रख लिया था। शाम पाँच बजे से पहले ही कोर्ट ने आजम की याचिका को खारिज कर दिया। आजम को तीन साल की सजा मिलने के बाद उनकी विधायकी रद्द कर दी गई थी। अब रामपुर विधानसभा सीट पर उपचुनाव होगा। बता दें कि रामपुर विधानसभा सीट पर घोषित उपचुनाव के विरोध में आजम खान सुप्रीम कोर्ट चले गए। सुप्रीम कोर्ट ने 10 नवंबर को जारी होने वाली अधिसूचना पर रोक लगाते हुए आदेश दिया है कि आजम खान की सजा पर स्टे के मामले में स्थानीय अदालत सुनवाई करे। गौरतलब है कि सपा नेता आजम खान को 27 अक्टूबर को रामपुर की एमपी एमएलए कोर्ट ने हेट स्पीच देने के मामले में दोषी करार देते हुए तीन साल की कैद और छह हजार रूपए जुर्माना अदा करने की सजा सुनाई थी। कोर्ट से तीन साल की सजा मिलने के बाद अगले दिन 28 अक्टूबर को उनकी विधायकी रद्द कर दी और रामपुर विधानसभा सीट को खाली घोषित कर दिया। चुनाव आयोग ने 5 नवंबर को रामपुर विधानसभा सीट पर उपचुनाव कराने का ऐलान कर दिया था। उपचुनाव के लिए गजट अधिसूचना 10 नवंबर को जारी होनी थी। उपचुनाव के नामांकन पत्र दाखिल करने का काम भी 10 नवंबर से शुरू होना था। इस बीच सपा नेता आजम खान ने 7 नवंबर को सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी। बता दें कि उन्होंने सरकार की मंशा, चुनाव की प्रक्रिया पर सवाल उठाए थे, जिस पर बुधवार को सुप्रीम कोर्ट में मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पीठ में सुनवाई हुई। सपा नेता आजम खान ने बुधवार को ही सेशन कोर्ट में अपील दाखिल की।